Next, an inductive coil has a resistance of 100 ohm and AC signal of frequency this is fed to the coil. Okay, इसमें वोल्टेज लीड कर रहा है यहाँ पे करंट से 45 डिग्री में, इसका मतलब है करंट लैग कर रही है, ठीक है। तो जो फाई है हमारे कन्वेंशन के अकॉर्डिंग, क्योंकि हम, मैं ये मानता हूँ हमेशा करंट को हमने लीड करते हुए दिखा के फॉर्मूला लिखा था, तो टेन फाई जो मैं लिखता हूँ, टेन फाई क्या लिखते हैं, X C minus X L by R, यहाँ फाई को मैं लिखूँगा माइनस फोर्टी फाइव डिग्री, ठीक। आपसे पूछा है inductance कितना है, ओके ओके ओके, तो tan minus forty five degree equal to X C. अब coil है यहाँ पर, कैपेसिटर तो है ही नहीं, ठीक है, तो एक्सी तो हो गया जीरो, एक्सएल, एक्सएल की वैल्यू है, यही हमें पता करना है, अपॉन आर, आर की वैल्यू कितनी रखी है, हंड्रेड ओम, ठीक है। टेन माइनस फोर्टी फाइव ये माइनस वन होता है, तो यहाँ से एक्सएल की वैल्यू आ गई हंड्रेड ओम। अब एक्सएल क्या होता है, एक्सएल होता है ओमेगा इंटू एल, ठीक, और ओमेगा, ओमेगा कहाँ है, हंड्रेड हर्ट्ज से रखा है, ठीक है। तो two pi F into L equal to hundred, तो ये हो गया टू पाई एफ की वैल्यू है one thousand into L equal to hundred, इससे ये कैंसिल, एल इक्वल टू हो जाएगा वन अपॉन ट्वेंटी पाई, ठीक है। अब मिली हेनरी में इसे निकालना है, तो इसे मैं कर सकता हूँ thousand upon twenty pi milli henry, zero से जीरो गया, इससे ये जाएगा फिफ्टी, फिफ्टी अपॉन पाई, पाई की वैल्यू थ्री पॉइंट वन फोर, तो ये सेवनटीन के आसपास की वैल्यू सही होनी चाहिए, तो डी हमारा राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व आंसर चेक कर लेते हैं और ये आंसर डी ही है।